दोस्तों, ये चम्मच से कपड़े आयरन करने का एकदम से नया तरीका है। आप बहुत सारा कपड़े आयरन कर सकते हो और साथ ही साथ आपका जो हर दिन का काम है ना, बहुत ही आसान कर देने वाली ये टिप्स है, क्योंकि आज मैं बहुत सारा टिप्स आप सबके साथ शेयर करने वाली हूँ। आप पूरा वीडियो को देखते रहिए, क्योंकि अगर स्किप करके देखोगे तो बहुत कुछ मिस हो जाने वाली है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। टिप नंबर वन होगी इस तरह की साड़ी को लेकर, क्योंकि जब हम गौर जैसी साड़ी को इस तरह से एक के ऊपर एक रख देते हैं ना, तो कभी-कभी क्या होता है कि ये जो सुंदर सुंदर डिज़ाइन रहती है तो ये एक साड़ी से दूसरे साड़ी में लग जाता है और हमारी साड़ी का जो है ख़राब हो सकती है, ठीक है। बहुत टाइम खुल जाता है ना और हमें फिर दोबारा से ठीक करवाना पड़ता है, खर्च करना पड़ता है। तो अगर हम साड़ी को इस तरह से रखें, एक रखा और उसके ऊपर एक पेपर रख दे इस तरह से, अगर इस तरह से रखोगे ना तो एक के ऊपर एक रख देने से भी चाहे कितना भी आपका कीमती साड़ी हो या फिर कितना भी आपका गॉर्जियस साड़ी हो, कुछ भी नहीं होगा और आपका जो है निकालने में भी आसान होगी, ठीक है। और चलिए अब देख लेते हैं अगली वाली टिप्स। तो जैसे कि ये बैग है, कपड़े वाली बैग है, तो ये हैंडल है नीचे और ये जो नीचे वाली है ना, मैंने कुछ छेद बनाया है, इस तरह से कट किया है, यानी कि एक शॉपिंग बैग में मैंने चार पांच कट किया है और हैंगर में जो साड़ी रखती हूँ ना, तो उसी हैंगर की हैंडल को मैंने ऊपर की साइड निकाल, यानी कि नीचे की साइड निकाल लिया है। इस तरह से अगर रखोगे तो होता है क्या कि आपका जो साड़ी है गंदा नहीं होता है और आपका अलमीरा में जगह भी ज़्यादा मिलती है, यानी कि इसको रखने में ज़्यादा जगह नहीं लगता है। चलिए अब देख लेते हैं अगली टिप्स। तो अगली टिप्स है इस एप्पल को लेकर। क्या होता है कभी-कभी, कभी-कभी क्या हम सब इस तरह से ही कट करते हैं, लेकिन दोस्तों अगर आपके घर में कोई चीफ गेस्ट आया है और इस तरह से कट करके दोगे ना तो देखने में अच्छा नहीं लगता है, क्योंकि इस बीज को निकालने के लिए आपको इस तरह से कट करना पड़ता है। अगर हम बीज को अंदर ही रहने दें तो उस तरह से अगर कट करते हैं तो ज़्यादा अच्छा रहता है, ठीक है। तो इस तरह से आप पकड़ोगे और ये जो डंठल है ना, तो उसको नहीं कट करना है, इस तरह से कट करना है। तो देखोगे इतना अच्छा से ये कट हो जाता है और बीज जो रहती है ना वो अंदर में ही रह जाता है और ये बहुत अच्छे से कट हो जाती है। आपको ज़रा सा भी दिक्कत नहीं होगा इस तरह से कट करने में, बहुत ही आसानी से आप कट कर सकते हो। अब देखिए बच्चों को कैसे टिफ़िन में एप्पल देना चाहिए, या फिर अगर ये थोड़ा सॉफ्ट होता है ना तो इसको तरोताज़ा करने के लिए क्या करना पड़ेगा वो भी मैं बताऊंगी, बहुत ही अच्छा तरीका है, ठीक है। अब देखिए दोस्तों, मैंने जो एप्पल को कट किया है ना, तो कितना अच्छा से ये कट हुआ है कि इसके अंदर बीज रह गया और एप्पल भी कट हो चुका और ये बहुत ही बढ़िया होता है दिखने में, ठीक है। अब चलिए, ये अगर नरम होता है ना तो किस तरह से इसको तरोताज़ा बनाएं कि खाने में अच्छा लगे, ठीक है। तो क्या करना है कि एक बाउल में ले लिया और उसमें मैं डालने वाली हूँ ये जो बर्फ़ के टुकड़े हैं ना, उसमें डालने वाली हूँ, ठीक है। तो अब चलिए इसको निकाल लिया। निकाल लेने के बाद थोड़ा सा बर्फ़ इस एप्पल के ऊपर मैं डाल दिया, थोड़ा सा क्या ये सभी डाल दूँगी और फिर इसमें थोड़ा सा मैं पानी डालूँगी ताकि ये बर्फ़ जल्दी से गल जाए। ये देखिए दोस्तों, पाँच मिनट मैं इस तरह से रखने वाली हूँ। अब पाँच मिनट बाद मैं दिखा रही हूँ, ये इतना अच्छा लगेगा, इतना आ, आ, बहुत ही अच्छा लगता है। आप इस तरह से एक बार करके देखोगे तो समझ में आएगा, ठीक है। अब चलिए दिखाती हूँ मैं कि बच्चों के जो टिफ़िन होती है ना, तो टिफ़िन में हम अगर इस तरह से दे देते हैं तो ये कुछ देर बाद काले पड़ जाते हैं। तो हमें बच्चों के टिफ़िन में किस तरह से देना चाहिए, तो मैंने सबसे पहले एक बाउल में पानी लिया है थोड़ा सा और उसमें थोड़ा सा मैं डाल दूँगी नमक। अब नमक को अच्छे से मैंने घोल लिया है। घोल लेने के बाद ये जो एप्पल है इसके अंदर डाल दूँगी और करीब एक मिनट तक इसको ऐसे ही छोड़ना है, ठीक है। एक मिनट तक अगर इस तरह से रख दोगे ना नमक वाली पानी में, ज़्यादा नमक डालने की ज़रूरत नहीं है। जैसे कि मैंने एक गिलास पानी में थोड़ा सा नमक डाला था तो उतना ही डालना है दोस्तों। अब देखिए इस तरह से अगर बच्चों के टिफ़िन में डालते हो तो ये दो चार घंटे या फिर पाँच सात घंटे भी काले नहीं पड़ेगी और ये खाने में भी बहुत ही अच्छा लगता है। चलिए दोस्तों देख लेते हैं अब अगली टिप्स। तो कभी-कभी क्या होता है कि इस तरह से हम हैंगर के हैंगर में रखते हैं ना, शर्ट हो टी शर्ट हो, तो ज़रा सा हाथ लगते ही ये खुल जाता है और फिर नीचे गिर जाता है। तो कैसे रखें, तो देखोगे ये जो कॉलर वाली साइड है ना, तो अंदर की साइड इस तरह से एक स्टिकर रहती है। तो अगर आप हैंगर को इस तरह से स्टिकर के अंदर डाल देते हो तो कितना भी आप इधर उधर कीजिए ये नहीं गिरने वाली है। ये बहुत ही अच्छा तरीका है दोस्तों। आप इस तरह से रखोगे तो ये कभी भी नहीं खुल के गिरेगा नीचे, ठीक है। बहुत ही अच्छा तरीका है। अब देख लेते हैं चम्मच से कैसे कपड़े आयरन करें। दोस्तों ये जो शर्ट में बटन होती है ना, तो कभी-कभी क्या होता है कि बहुत ही अच्छा, बहुत ही कीमती और बहुत ही ज़बरदस्त बटन होती है। अगर हम इसके ऊपर आयरन इस तरह से करते हैं ना, तो इसकी जो चमक होती है, यानी कि बटन की जो चमक होती है वो ख़त्म हो जाती है और फिर जल्दी से ये ख़राब भी हो जाती है। तो किस तरह से आयरन करें उसी जगह को उसी तरीका मैं बताऊंगी। तो छोटा सा एक मैंने चम्मच लिया है और इस तरह से बटन को ढक देना है और फिर इसके ऊपर इस तरह से आयरन करनी है। तो देखोगे आयरन भी अच्छे से होगा और आपका जो बटन है ना वो भी सेफ्टी रहेगा, यानी कि ख़राब नहीं होगा, कभी भी ख़राब नहीं होगा। इसका जो ग्लेज़ है वो भी इधर उधर नहीं होगा। बहुत ही अच्छा तरीका है। चलिए अब देख लेते हैं अगली टिप्स। तो यहाँ पे मेरे हाथों में है दोस्तों ओट्स। तो ये बच्चों के लिए है, ये बड़ों के लिए नहीं है, ये बच्चों वाली है। तो बड़ों के लिए जो अलग मिलती है और ये बच्चों वाली है। तो इसकी कीमत ज़्यादा नहीं है, तो आप कोई भी ब्रांड का ले सकते हो। तो इसकी कीमत है एक सौ बारह रुपये, ठीक है। अब मैं यहाँ पे बता रही हूँ इसको तैयार करने के लिए चीनी की ज़रूरत पड़ती है। तो अगर बच्चों को देते हो ना तो चीनी यानी कि शुगर आप बिल्कुल भी ना दे। तो आप इस तरह से केले दे सकते हो या फिर आ, काजू और ये जो बादाम होती है तो वो भी दे सकते हो। रात में भिगो कर रखे और फिर पेस्ट करके इसमें आ, मिला लीजिए, तो आपका जो है ना शक्कर की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो आप अगर इस तरह से बादाम देना चाहते हो तो आपको रात में ज़रूर भिगो के रखना चाहिए और फिर पेस्ट करके डालोगे, ठीक है। और ये जो केले हैं ना, तो केले को इस तरह से आप चम्मच से आप मैश कीजिए या फिर ग्रेटर से ग्रेट कीजिए और उसके बाद ओट्स में मिला लीजिए, तो बच्चों के खाने में दिक्कत नहीं होगी। कैसा लगा दोस्तों? अगर अच्छा लगा है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कर लीजिए। धन्यवाद।